हेलो बच्चों, मैं हूं अमित सर और आप हैं Dinesh sir smart study channel पर, जहां पर क्लास 8 से लेकर क्लास 10 तक के मैथ्स के हर एक लेक्चर मिलते हैं, practice set wise, chapter wise, properly एकदम ईच एंड एवरी क्वेश्चन जो है इजी स्टेप में आपको सॉल्व करके दिया जाता है। तो चलिए देखते हैं, आज हम लोग क्लास 9 का ज्योमेट्री करने वाले हैं, एक्सरसाइज practice set 1.2। तो चलिए करने वाले हैं आज हम लोग, आगे बढ़ते हैं। ओके, practice set 1.2। तो आपको जैसा क्वेश्चन आपको दिख रहा है स्क्रीन पर, the following table shows point on a number line and their coordinates, decide whether the pair of segments given below table are congruent or not, congruent or not. तो बेसिकली मैं बता दूं गाइस कि यहाँ पर आपको एक टेबल दिया हुआ है, टेबल में पर्टिकुलर पॉइंट का पर्टिकुलर पॉइंट का जो वैल्यू है वो दिया हुआ है। जैसे नंबर लाइन होता है, आपको नंबर लाइन याद आ रहा है, वेरी गुड। तो एक नंबर लाइन होता है, ओके, मैं ओके एक नंबर लाइन होता है, बराबर। एक फॉर एग्जांपल एक नंबर लाइन होता है, नंबर लाइन में बीच में जीरो होता है, फिर यहाँ पर पॉजिटिव वैल्यूज होती है, ओके, और यहाँ पर नेगेटिव वैल्यू होती है, बराबर। वैसे ही और ये जो अलग अलग पॉइंट्स होते हैं उसके अलग अलग पॉइंट्स होते हैं, वैसे ही यहाँ पर वो जो पॉइंट्स है, कोऑर्डिनेट्स है, वो कोऑर्डिनेट्स वो पॉइंट्स के वैल्यूज दी गई है। जैसे ए का माइनस थ्री, बी का फाइव, सी का टू, डी का माइनस सेवन और ई का नाइन। और आपको क्या करना है, आपको ना ये जो सेग है, seg means segment, seg means segment, ये कॉन्ग्रेंट है कि नहीं वो चेक करना है। सर कॉन्ग्रेंट का मतलब क्या, सर कॉन्ग्रेंट का मतलब क्या? तो कॉन्ग्रेंट का बेसिकली मतलब होता है इक्वल। क्या इक्वल? क्या डीई जो है वो एबी से इक्वल है? क्या सेगमेंट डीई एबी से इक्वल है? ये आपको चेक करना है। वैसे आपको बाकी तीन दो के लिए भी आपको चेक करना है। तो वो कैसे मालूम पड़ेगा सर? अगर हमें डीई की हाइट पति पता हो, लेंथ पता हो, ओके, जैसे कि मैं बोला कि भाई मेरी हाइट 5.5 इंच है, अगर कोई और फाइव फाइव पॉइंट फाइव है, ओके, फाइव फुट फाइव इंच है, और किसी और ने बोला मेरी हाइट भी फाइव फुट फाइव इंच है, तो हम दोनों कॉन्ग्रेंट हो गए। क्यों? क्योंकि हमारा हाइट सेम सेम हो रहा है। वैसे ही अगर किसी सेगमेंट का वैल्यू डिस्टेंस जो होता है लेंथ, वो किसी और सेगमेंट के लेंथ से मैच हुआ, सेम टू सेम हुआ, तो वो कॉन्ग्रेंट कहलाता है। क्या कहलाता है? कॉन्ग्रेंट। तो वही हम लोग सॉल्व करने वाले हैं। तो हम लोग देखिए यहाँ पर तीन क्वेश्चन है, पर्टिकुलर क्वेश्चन वाइज सॉल्व करेंगे। पहले फर्स्ट वाला देख लेते हैं। फर्स्ट वाला किसका है? सेग डीई, ओके, मतलब सेगमेंट डीई और सेगमेंट सेगमेंट ए बी। अभी सर कैसे मालूम पड़ेगा सर? इसका डिस्टेंस निकालो और इसका डिस्टेंस निकालो। सर डिस्टेंस कैसे निकालते हैं? लास्ट टाइम उन्होंने किया था ना, डिस्टेंस निकालना है, डिस्टेंस निकालना है। डिस्टेंस देखो, डिस्टेंस और लेंथ जो है वो सेम होता है। ओके गाइस, डिस्टेंस आप बोलो या लेंथ बोलो वो सेम होता है। ओके, जो अगर हम लोगों ने एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट का डिस्टेंस निकाला वही उस सेगमेंट का लेंथ हो जाता है। ओके, फॉर एग्जांपल मैंने डीई बोला, बराबर, तो ये देखिए ये डीई है।
बराबर, ये डी है। ओके, तो डी ई का मतलब फॉर एग्जांपल मैंने बोला भाई ये एक पॉइंट है जो है ये डी और ई है। ओके, ये एक पॉइंट है वो जो है ए और बी है। ये मैंने रैंडमली आपके समझने के लिए बताया। तो अगर डी का पॉइंट आपको पता है, ई का पॉइंट पता है, दोनों का डिस्टेंस निकालोगे तो वही उस सेगमेंट का लेंथ हो जाएगा। क्या हो जाएगा? लेंथ हो जाएगा। ओके, तो इसलिए मैं यहाँ पर इक्वल करके लिख रहा हूँ, length of D E equal to distance of coordinates point D and E. Okay, distance of coordinates point D and E, जैसे हम लोगों ने लास्ट टाइम किया था। अब हम लोग क्या करेंगे कि इसका डिस्टेंस निकालना है, वो कैसे होगा? ये क्वेश्चन मार्क, क्वेश्चन मार्क मतलब कैसे मालूम पड़ेगा? तो हम लोग कैसे करते हैं, बड़ा किसी का भी डिस्टेंस, किसी भी सेगमेंट्स का डिस्टेंस, ये दो पॉइंट के कोऑर्डिनेट का डिस्टेंस कैसे निकालते हैं? बड़ा वैल्यू माइनस छोटा वैल्यू, बड़ा वैल्यू माइनस छोटा वैल्यू। ओके, तो बड़ा वैल्यू माइनस छोटा वैल्यू हम लोग देखेंगे। अब डी और ई में बड़ा कौन है? डी और ई में बड़ा कौन है? डी जो है माइनस सेवन है, ई जो है वो नाइन है। डी कितना है? माइनस सेवन है, और ई कितना है? नाइन है। समझ में आया आपको? तो अब दोनों में बड़ा कौन है? तो एक नेगेटिव एक पॉजिटिव है, तो हमेशा पॉजिटिव वाला बड़ा होता है। आप नंबर लाइन पे भी देखोगे, यहाँ पर मैंने नंबर लाइन ड्रॉ किया है, राइट साइड वाला हमेशा बड़ा होता है और राइट साइड क्या पॉजिटिव है, लेफ्ट साइड क्या नेगेटिव, और वो क्या होता है? छोटा होता है। ओके, तो चलिए देखते हैं डिस्टेंस ऑफ डी, तो डी और ई, तो हम लोग क्या करते हैं, बड़े वाले में से छोटे वाले को माइनस करते हैं और इस तरह से आपका डिस्टेंस आता है। तो डी और ई में बड़ा कौन है? डी और ई में बड़ा कौन है? अरे बाबा जो पॉजिटिव वो बड़ा, नाइन पॉजिटिव है, नाइन पॉजिटिव है तो नाइन बड़ा, फिर माइनस छोटा वाला, छोटा वाला कितना है? माइनस सेवन है। ओके, तो ये माइनस माइनस क्या हो जाएगा? माइनस माइनस क्या हो जाएगा? प्लस हो जाएगा। ओके, तो नाइन प्लस सेवन कितना आएगा? सिक्सटीन। कितना आया? सिक्सटीन। तो लेंथ ऑफ डी कितना हुआ? लेंथ ऑफ डी बोलो आप या डिस्टेंस ऑफ डी बोलो, बात एक ही होती है। कितना हुआ? सिक्सटीन हुआ। यहाँ पर सेंटी वगैरह मीटर वगैरह नहीं दिया है तो यूनिट हम लोग लिखेंगे। ये हुआ पॉइंट नंबर वन, ये हुआ पॉइंट नंबर वन। अब दूसरा हम लोग क्या करेंगे, ए बी के लिए निकालेंगे। ए बी के लिए भी सेम मैंने बोला था आपको, ए बी के लिए हम लोग निकालेंगे। ए बी के लिए हम लोग कैसे कर सकते हैं, यहाँ पर ये मैं रफ कर देता हूँ, इसका कुछ काम नहीं है यहाँ पर, और मैं यहाँ पर निकाल देता हूँ बगल में ही। ओके ओके, चलिए यहाँ पर मैं बगल में ही निकालूंगा। ओके, तो यहाँ पर हमारे फॉर एग्जाम्पल मैं आपको लिखता हूँ length of A B, length of segment A B is what, is equal to, बाबा इकड़े या, is equal to distance between A and B, coordinate distance between A and B, question mark. ये अपने को निकालना है, ये अपने को निकालना है, समझ में आया? जैसा हम लोग ने DE के लिए किया वैसे ही हम लोग AB के लिए भी करेंगे। लेंथ AB निकालना है हम लोग का, सेगमेंट AB का लेंथ निकालना है। वो कैसे मालूम पड़ेगा? जब हम लोग A और B की डिस्टेंस पता करेंगे, उसकी दूरी पता करेंगे, तो डिस्टेंस AB कैसे मिलेगा सर? तो A का पॉइंट पकड़ो, B का पॉइंट पकड़ो। A और B आपको दिख रहा है यहाँ पर, ये A पॉइंट है, ये B पॉइंट है, मैं नीचे कर लेता थोड़ा, ये A पॉइंट है, ये B पॉइंट है, बराबर। अब डिस्टेंस कैसे निकलता है? बड़ा माइनस छोटा, बड़ा माइनस छोटा, तो दोनों में बड़ा कौन है सर? ये नेगेटिव है, ये पॉजिटिव है, और हमेशा बड़ा कौन होता है? पॉजिटिव वाला। क्योंकि हम लोगों ने नंबर लाइन में भी देखा था कि राइट साइड में पॉजिटिव वाले होते हैं, वो हमेशा बड़ा होता है। तो बड़ा माइनस छोटा करेंगे, बड़ा माइनस छोटा, तो बड़ा कितना है? बड़ा है फाइव, माइनस छोटा कितना है? छोटा है माइनस थ्री। तो हम लोग को माइनस करना है या हमें याद रखना है, बट उसकी वैल्यू उसके ब्रैकेट में आएगी, उसकी वैल्यू उसकी ब्रैकेट में जाएगी। ये जो है हमारा जो माइनस करना है डिस्टेंस निकालने के लिए वो वाला माइनस है, और ये जो माइनस है वो उसकी खुद की वैल्यू है। तो माइनस माइनस नेक्स्ट स्टेप पे क्या हो जाएगा? प्लस हो जाएगा, फाइव प्लस थ्री तो कितना हो जाएगा? एट हो जाएगा। तो लेंथ ए बी कितना आया? आप लेंथ ए बी बोलो उसको या डिस्टेंस बिटवीन ए बी बोलो, एक ही बात होती है। तो ये कितना हो जाएगा? एट हो गया, ए वन हो गया। देखिए यहाँ पर ये सिक्सटीन यूनिट आया, ये एट यूनिट आया। क्या होता है ना, सेंटीमीटर वगैरह नहीं दिया रहता तो हम लोग यूनिट लेते हैं। ओके, तो अब देखो बाय वन एंड टू लिखना है आपको, बाय वन एंड टू। देखो इक्वल हो या ना हो, आपको बाय वन एंड टू ही लिखना है। By one and two, one and two को कंपेयर करो, वन एंड टू को कंपेयर करो। ओके, तो length of DE is not equal, is not equal to length of A B, A B, A और बी, ए बी। ओके, ये थोड़ा सा वाइब्रेट हो गया, नो इशू। ओके, क्योंकि वो देख के मालूम पड़ रहा है ना, देखो देख के मालूम पड़ रहा है, देख के क्या मालूम पड़ रहा है सर? देखो यहाँ पर ना डी का डिस्टेंस कितना है, सिक्सटीन यूनिट है, और ए बी का डिस्टेंस कितना है, एट यूनिट है, बराबर। तो एट और सिक्सटीन मैच खाते क्या, एट और सिक्सटीन मैच खाते क्या, मैच हो रहा है सिक्सटीन एट, नहीं मैच नहीं हो रहा है, क्योंकि दोनों की वैल्यू सेम होनी चाहिए, तभी तो वो सेम होगा, तभी तो वो इक्वल होगा, तभी तो वो कॉन्ग्रुएंट होगा। तो ये इक्वल नहीं हो रहा है, उसकी वैल्यू इक्वल नहीं हो रही है। Therefore, therefore length segment D, sorry segment लिखना है, फाइनल आंसर में सेगमेंट लिखना है, segment DE and segment and segment AB are not not congruent. समझ में आया आपको, समझ में आया कि नहीं?
अरे बाबा कुठे गेला रे बाबा, थांब, ये हमारा सम है हाँ गाइस, यहाँ को हम लोग को कॉन्ग्रेंट का लिखना था, नॉट कॉन्ग्रेंट। ओके, तो ये, ये नॉट कॉन्ग्रेंट है, समझ में आपको। तो ये आप जो है सम्स वो नॉट, तो देखा आपने ये सम जो है नॉट कॉन्ग्रेंट है। अब नेक्स्ट सम देखेंगे, ये फर्स्ट वाला हम लोगों ने किया था, सेकंड सम हम लोग अभी करने वाले हैं। सेकंड सम, सेकंड सम किसके बारे में है, सेकंड सम किसके बारे में देखिए ऊपर देख लेंगे हम लोग। सेगमेंट बीसी और एडी, बीसी और एडी, सेगमेंट बीसी और एडी, ठीक है, थोड़ा सा segment BC and segment AD के बारे में पता करना है कि भाई वो कॉन्ग्रेंट वगैरह है कि नहीं है, कॉन्ग्रेंट वगैरह है कि नहीं है। बीसी और एडी आप देख रहे हैं, बीसी और एडी, बीसी और एडी, देखिए बी का वैल्यू फाइव है, सी का वैल्यू टू है, बी का वैल्यू फाइव है, सी का वैल्यू टू है। यहाँ पर मैं साइड में रफ में लिख देता हूँ, ये ऊपर हो गया इसीलिए। बी का वैल्यू फाइव है, सी का वैल्यू टू है, ए का और डी का देखना है, ए का क्या है और डी का क्या है। ये मैं रफ में ऐसा साइड में लिख रहा हूँ कि मेरा क्वेश्चन ऊपर चला गया ना, आपके तो स्क्रीन पे प्रॉपरली दिख रहा होगा। बी बी सी देखिए, बी फाइव है, सी टू है, बराबर, ए माइनस थ्री है, डी माइनस सेवन है, ए माइनस थ्री है और डी माइनस सेवन है, ए माइनस थ्री है और डी माइनस सेवन है। ओके, पर हम लोग टेक्स्ट बुक में मैच कर लेते हैं। B C five two, D three, D और ए कितना है, ए माइनस थ्री और डी माइनस सेवन, बराबर। तो ये हमें ये सम करना है। देखिए आपके इस थोड़ा सा मैं नीचे कर दूँ उसको, हाँ अब आपको प्रॉपरली दिख रहा होगा। तो सेगमेंट बी सी और डी ए डी का निकालना है। तो लास्ट टाइम जैसा हम लोगों ने किया था वैसे करेंगे, वैसे ही हम लोग करेंगे। लास्ट टाइम हम लोगों ने जैसे किया था वैसे करेंगे। ओके, तो सेगमेंट बी सी का हम लोग डिस्टेंस निकालेंगे और सेगमेंट ए डी का डिस्टेंस निकालेंगे। डिस्टेंस मतलब लेंथ निकालेंगे। लेंथ ऑफ बी सी हमें लोग को निकालना है, length of length of B C निकालना है। ओके, जो कि डिस्टेंस बिटवीन बी सी के इक्वल होगा। ओके, वो क्वेश्चन मार्क मतलब इसको फाइंड आउट करना है। और यहाँ पर हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पर लेंथ ऑफ एडी निकालना है जो कि distance between distance between A comma D के इक्वल होगा, उसको भी निकालना है, इसीलिए क्वेश्चन मार्क। अब इनका फॉर्मूला क्या होता है कि सर बी और सी में जो बड़ा होगा, बड़ा माइनस छोटा, ये डिस्टेंस का फॉर्मूला है। तो बी और सी में बड़ा कौन है, बी बड़ा है फाइव, सी छोटा है टू, तो क्या हो जाएगा यहाँ पर डिस्टेंस, यहाँ पर क्या हो जाएगा फाइव माइनस टू, बहुत सिंपल है। ओके, समझ में आ रहा है। यहाँ पर क्या करेंगे हम लोग, ए और डी में माइनस थ्री और माइनस सेवन, दोनों में छोटा कौन है बड़ा कौन है। देखो तो आपको मैं एक नॉर्मल लॉजिक बता दूँ, यहाँ पर मेरे पास स्पेस है, रफ स्पेस थोड़ा सा, इसके लिए मैं एक नंबर लाइन ड्रॉ कर लेता हूँ। फॉर एग्जांपल यहाँ पर बीच में जीरो है, इस साइड का अपने को काम नहीं है, इधर ही दोनों काम है। तो यहाँ पर देखिए क्या होगा, minus one, minus two, minus three, minus four, minus five, minus six, बाद में यहाँ पर कहीं पर तो माइनस सेवन आएगा, बराबर। ये मैंने छोटा सा ड्रॉ किया है, ओके, आपके लिए, तो आपको दिख रहा होगा फिर भी स्क्रीन पे। तो यहाँ पर देख रहे हैं माइनस टू माइनस थ्री इधर आ रहा है, ओके, यहाँ पर कहीं पर माइनस थ्री आएगा, यहाँ पर कहीं पर माइनस थ्री आएगा, और माइनस सेवन यहाँ पर आ रहा है। तो लेफ्ट माइनस सेवन लेफ्ट में, माइनस थ्री राइट में, और आपको हमेशा पता है राइट साइड वाला बड़ा होता है, because right side positive positive है, राइट साइड पॉजिटिविटी है, लेफ्ट साइड नेगेटिविटी है, और पॉजिटिविटी हमेशा बड़ी होती है, पॉजिटिव वैल्यू हमेशा बड़ी होती है। तो राइट साइड में जो भी वैल्यू होगा वो बड़ा होगा एज कंपेयर टू लेफ्ट वाला, एज कंपेयर टू लेफ्ट वाला। लेफ्ट में कौन है माइनस सेवन, राइट में कौन है माइनस थ्री, तो बड़ा कौन होगा माइनस थ्री। इस तरह से आपको हमेशा दिमाग में सोचना है, माइनस थ्री माइनस, ये अपना माइनस करने वाला माइनस है, और माइनस सेवन ये इसकी खुद की वैल्यू है, खुद की वैल्यू नेगेटिव वैल्यू है, तो वो माइनस सेवन है। तो यहाँ पर फाइव माइनस टू कितना होगा थ्री, तो यहाँ पर लेंथ ऑफ बीसी कितना आया वो कभी कभी डिजिटल बोर्ड जो है हमारा वो वाइब्रेट हो जाता है, no issue, I will take care of that. रुक जा रे बाबा, रुक जा, बच्चे लोग क्या बोल रहे रहेंगे तेरे बारे में, भाई तू इतना वाइब्रेट क्यों हो रहा है, करंट लग रहा है क्या इधर को। बीसी लेंथ बीसी का थ्री आया, थ्री यूनिट, कुछ भी नहीं दिया रहता तो हम लोग यूनिट लिखते हैं, ओके। और यहाँ पर यहाँ पर हम लोग क्या करेंगे, लेंथ एडी, पहला सर वैल्यू तो निकालो, हाँ वैल्यू भी निकालना है बराबर, वैल्यू निकाल लेते हैं। वैल्यू देखिए कितना आया माइनस थ्री, ये रहने दीजिए, इधर देखिए माइनस माइनस क्या हो जाएगा प्लस हो जाएगा, तो माइनस यहाँ पर दो स्टेप हो जाएगा, मतलब minus three plus seven, minus three plus seven, minus three plus seven, तो क्या होगा सेवन माइनस थ्री होगा, सेवन माइनस थ्री क्या आएगा फोर आएगा, क्या आएगा फोर, बराबर। और बड़े साइन की वैल्यू, बड़ा सा बड़ा नंबर की वैल्यू, बड़ा नंबर वैल्यू कौन है सेवन है, तो वो प्लस, तो यहाँ पर प्लस आएगा। तो ये बेसिकली एडी कितना आया फोर यूनिट आया, ओके। तो इस तरह से आपको सॉल्व करना है, आपको एक साथ दोनों सॉल्व कर सकते हो, या तो एक के नीचे एक सॉल्व करोगे तो भी चलेगा। आपको किस याद रखना है कि इसको पॉइंट वन बनाएंगे, इसको पॉइंट टू बनाएंगे, इसको पॉइंट टू बनाएंगे, और बाद में हम लोग क्या लिखते हैं उसको, बाद में उसको हम लोग क्या लिखते हैं बाय वन एंड टू, क्या लिखते हैं हम लोग by one and two, by one and two. अब हम लोग क्या करेंगे मैच करेंगे, क्या मैच करेंगे कि इसकी वैल्यू इसकी वैल्यू सेम है क्या, इसकी वैल्यू थ्री है, इसकी वैल्यू फोर है, सेम हुआ क्या, नहीं हुआ सर, सेम नहीं हुआ तो वो कॉन्ग्रेंट नहीं है, क्योंकि वो सेम होगा वैल्यू तभी वो कॉन्ग्रेंट होगा। जैसे मैंने हाइट का एग्जांपल दिया था, फाइव पॉइंट फाइव अगर हाइट है किसका और किसी और का हाइट फाइव पॉइंट फाइव, दोनों फाइव पॉइंट फाइव तभी वो कॉन्ग्रेंट होंगे, तभी वो इक्वल होंगे, तो ये इक्वल नहीं है। तो हम लोग यहाँ पर यहाँ पर क्या लिखेंगे कि लेंथ बीसी मतलब क्या, सेगमेंट बीसी मतलब क्या, सेगमेंट बीसी।
ओके, यहाँ पर मैं वापस लिख दूँ क्या, segment BC not congruent, okay, and segment, हाँ रे बाबा हाँ, segment AD are not congruent. Sir इसके पहले भी एक स्टेप होता है ना सर, जो आपने पहले बताया था, हाँ उसके पहले भी एक स्टेप होता है, वो मैंने लिखा नहीं, मैं लिख देता हूँ कि by one and two, one and two से लेंथ ऑफ, ये एक पहले वाला स्टेप है जो लिखना जरूरी है, मैं लिखा नहीं, मैं वापस लिख दे रहा हूँ यहाँ पर, length B C is not equal, इसका रीजन है सेगमेंट ए डी और बी सी इक्वल क्यों नहीं हो, कॉन्ग्रेंट क्यों नहीं हो, उसका रीजन है कि लेंथ बी सी और लेंथ ए डी का जो लेंथ है वो इक्वल नहीं हुआ, इसी वजह से ये दोनों कॉन्ग्रेंट नहीं है, इसकी वजह से ये दोनों कॉन्ग्रेंट नहीं है। ओके, ये दूसरा क्वेश्चन हो गया। ओके, ये दो क्वेश्चन हमने सॉल्व कर लिया। ओके, दो क्वेश्चन हमने सॉल्व कर लिया। देखिए थर्ड क्वेश्चन देखिए यहाँ पर क्या है, थर्ड है बी और ए डी, बी और ए डी, बी का फाइव है, ई का नाइन है, ए का माइनस थ्री है, डी का माइनस सेवन है। ओके, यहाँ मैं उसके नीचे सॉल्व करूँगा। क्वेश्चन टू हो गया था, क्वेश्चन थ्री हम लोग ले लेंगे, क्वेश्चन थ्री हम लोग ले लेंगे। ओके, कलर चेंज कर लेता हूँ मैं थोड़ा। क्वेश्चन नंबर थर्ड आपको विजिबल है क्वेश्चन, ओह माय गॉड, थोड़ा कलर ले लेते हैं। ठीक है, ये थर्ड क्वेश्चन हमारा होगा, ये थर्ड क्वेश्चन हमारा होगा। तो ठीक है, थर्ड क्वेश्चन कैसा है टेक्स्ट बुक में हम लोग देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्ड क्या था, क्वेश्चन नंबर थर्ड है सेगमेंट बी और ए डी, सेगमेंट बी और AD, segment BE and AD के बारे में, एंड सेगमेंट एडी के बारे में है, एंड सेगमेंट एडी। तो जैसा हम लोग ने पहले किया वही वैसा ही क्वेश्चन हम लोग इसमें भी सॉल्व करना है। ओके, बी ए डी की हम लोग वैल्यू यहाँ पर लिख देते हैं, ये रफ है गाइस, ये जो मैं इस साइड लिखूंगा ये रफ होगा, ये सबकी वैल्यूज होगी। ओके, बी और ई की वैल्यू। ओके, एक्चुअली मेरा क्वेश्चन ऊपर चला गया है इसीलिए मैं ऐसा लिख के ले रहा हूँ, आपके सामने टेक्स्ट बुक आपके सामने होगा तो आपको ऐसा लिखने की ज़रूरत नहीं है। ओके गाइस, आपको ये लिखने की ज़रूरत नहीं है, मेरा क्वेश्चन ऊपर चला गया इसीलिए मैं टेक्स्ट बुक से आपको देख के मैं वैल्यूज़ लिख लेता हूँ। बी का वैल्यू फाइव है, ओके, ए का वैल्यू माइनस थ्री है, डी का वैल्यू माइनस सेवन है और ई का वैल्यू नाइन है। ओके, तो ये सॉल्व करना है हम लोग को। बी का फाइव, डी का माइनस सेवन, ए का माइनस थ्री और ई का नाइन, बराबर है। ओके, चलिए देखते हैं। तो हम लोग जैसे लास्ट समय में हम लोगों ने किया था वैसे हम लोग करने वाले हैं। बीच में एक लाइन मार दिया, इधर हम लोग देखेंगे कि भाई लेंथ ऑफ बी की, लेंथ ऑफ बी क्या आता है, लेंथ ऑफ बी क्या आता है, उसके लिए हम लोग क्या करेंगे, डिस्टेंस बिटवीन बी निकालेंगे, डिस्टेंस बिटवीन बी निकालेंगे। ओके, तो ये क्वेश्चन मार्क ये हम लोग को निकालना है, इसीलिए क्वेश्चन मार्क। यहाँ पर हम लोग क्या करने वाले हैं, लेंथ ऑफ एडी निकालेंगे। ओके, लेंथ ऑफ एडी निकालेंगे। लेंथ ऑफ एडी निकालने के लिए हम लोग को डिस्टेंस बिटवीन निकालना पड़ेगा, डिस्टेंस बिटवीन ए और डी निकालना पड़ेगा। क्वेश्चन मार्क क्यों, क्योंकि ये निकालना है, क्वेश्चन मार्क हम लोग को डालना है यहाँ पर। ओके, क्वेश्चन मार्क मतलब वो फाइंड आउट करना है। फाइंड आउट करने का डिस्टेंस आपको मैं ऑलरेडी बता चुका हूँ कि हम लोग कैसे फाइंड आउट करते हैं, बड़ा माइनस छोटा। तो बी ई और ई, बी की वैल्यू क्या है, ई की वैल्यू क्या है, यहाँ पर देखिए, यहाँ पर देखिए। ओके, बी की वैल्यू फाइव है, ई की वैल्यू नाइन है, तो बड़ा कौन है, ई बड़ा है, तो ई जो बड़ा है वो हम लोग लेंगे, ई बड़ा है वो हम लोग लेंगे, ई का बड़ा नाइन है माइनस बी, बी कितना है फाइव, और नाइन माइनस फाइव कितना हो जाएगा फोर। ये वैल्यू आया हमारा, ये किसका वैल्यू आया, लेंथ का आया, किसका लेंथ का आया, बी और ई का, बराबर। ऐसे ही दूसरे साइड भी करेंगे। ओके, ए और डी, ए कितना है माइनस थ्री है, डी कितना है माइनस सेवन है, तो बड़ा कौन सा होगा, वापस वही क्वेश्चन आ गया जैसे हम लोग को लास्ट टाइम में आया था। तो मैंने नंबर लाइन ये रफ में आपको ड्रॉ करके दिखाया था, इसमें भी मैं नंबर लाइन रफ में आपको ड्रॉ करके दिखाऊंगा। लास्ट टाइम के जैसा ये जीरो है, यहाँ पर कहीं तो पहले minus one minus two minus three आएगा, फिर minus four minus five minus six minus seven यहाँ पर कहीं इधर तो आएगा। तो राइट में कौन है वो बड़ा होता है, राइट में कौन है माइनस थ्री बड़ा है, नाइन माइनस थ्री है, राइट में माइनस थ्री है ना, बराबर ना, तो इसीलिए वो बड़ा होगा, और लेफ्ट में माइनस सेवन है इसीलिए वो छोटा होगा। राइट साइड पॉजिटिविटी होती है, राइट साइड पॉजिटिविटी होती है, लेफ्ट साइड नेगेटिविटी होती है, तो राइट साइड जो होगा वो बड़ा होगा, बराबर। तो माइनस थ्री बड़ा है, माइनस सेवन छोटा है, तो हम लोग क्या करेंगे, हम लोग यहाँ पर minus three minus minus seven, समझ रहे हो गाइस, ये जो है वो उसकी खुद की वैल्यू है माइनस, बराबर, और ये जो है ये हम लोग जो डिस्टेंस निकालने के लिए माइनस करते हैं वो वाला माइनस है। डिस्टेंस निकालने का हमेशा एक ही फॉर्मूला है, क्या, बड़ा वैल्यू माइनस छोटा वैल्यू, ये आपको हमेशा याद रखना है। ओके वेरी गुड, तो ये अपना सम है। नेक्स्ट हम लोग देखेंगे कि क्या होगा सर, तो मैं एक एक स्टेप आपको सॉल्व करके दिखा रहा हूँ कि बच्चों को कोई भी एग्जाम में डिफिकल्टी नहीं होनी चाहिए। माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, तो यह माइनस थ्री और प्लस सेवन हो गया। अब माइनस प्लस जब भी होता है तो माइनस ही होता है, तो सेवन माइनस थ्री कितना हो गया फोर, बराबर। अब बड़े वाले की साइन, बड़ा वाला कौन है प्लस है, तो यहाँ पर प्लस आएगा, बड़ा वाला कौन है प्लस है, तो यहाँ पर प्लस आएगा। तो लेंथ ऑफ एडी कितना आया, लेंथ ऑफ एडी फोर आया, लेंथ ऑफ एडी कितना आया, लेंथ ऑफ एडी फोर आया। तो इसको हम लोग क्या करेंगे पॉइंट नंबर टू दे देंगे, इसको हम लोग क्या करेंगे पॉइंट नंबर वन दे देंगे। नेक्स्ट टाइम हम लोग क्या करते हैं बाय वन एंड टू, क्या करते हैं हम लोग बाय।
By one and two, first और सेकंड को कंपेयर करके हमको क्या मालूम पड़ रहा है। अब बाय वन एंड टू, वन का वैल्यू क्या है फोर, टू का वैल्यू क्या है फोर, समझ रहे हो आप? मतलब बी की लेंथ कितनी आई फोर आई, एडी की लेंथ कितनी आई फोर आई, मतलब दोनों का लेंथ इक्वल है, मतलब दोनों का लेंथ इक्वल है। तो length of BE is equal to, last हम लोगों ने अनइक्वल किया था बिकॉज वो अनइक्वल वैल्यू आया था, इस बार इक्वल वैल्यू आया तो इस इक्वल लिखेंगे, ये दोनों इक्वल है, समझे गाइस, ये दोनों इक्वल है। अगर दोनों का लेंथ इक्वल होता है तो दोनों कॉन्ग्रेंट होते हैं, तो दोनों क्या होता है कॉन्ग्रेंट। तो यहाँ पर हम लोग क्या लिखेंगे, segment B, segment B, okay ये बी प्रॉपरली नहीं बना क्या, मैं वापस ड्रॉ कर देता हूँ। Segment BE and segment AD and segment AD are congruent. समझ में आ गई, समझ में आया? इस तरह से हम लोग ये पूरा क्वेश्चन करेंगे। ओके, आपके पास वीडियो है, आप पॉज करके देखो, रिपीट टेलीकास्ट करके प्लेबैक करके देखो। दूसरी बात मैं आपको बता दूं गाइस कि इसका जो पूरा पीडीएफ है वो आपको यहाँ पर नीचे डिस्क्रिप्शन में ड्राइव लिंक होगा, वहां पर मिल जाएगा। अदरवाइज हमारा टेलीग्राम ग्रुप है Dinesh sir smart study Telegram group, Telegram WhatsApp के ऐसा एक ऐप होता है, ओके फ्री ऐप होता है, वो आप इंस्टॉल कर लेंगे और हमारे साथ जुड़ जाएंगे वो लिंक से, तो वहाँ पर भी हम सारे पीडीएफ और लेक्चर्स डालते रहते हैं। तो ये हो गया सेगमेंट थ्री हो गया, तो ये हम लोग का सॉल्व हो गया। तीन ही क्वेश्चन थे इसमें, तीनों क्वेश्चन उन्होंने सॉल्व कर दिया। थर्ड वाला कॉन्ग्रेंट निकला, ये थर्ड वाला है, सेकंड वाला नॉट कॉन्ग्रेंट निकला, ओके, और फर्स्ट वाला फर्स्ट वाला फर्स्ट वाला भी नॉट कॉन्ग्रेंट निकला बिकॉज वैल्यू सेम नहीं हुई थी। यहाँ पर एक दो तीन वैल्यू थी, तीनों उन्होंने सॉल्व कर दी। फर्स्ट में not congruent because value equal नहीं आया, दूसरा भी नॉट कॉन्ग्रेंट बिकॉज दोनों में एक वैल्यू इक्वल नहीं आया, थर्ड वाले में वैल्यू इक्वल आया इसलिए वो कॉन्ग्रेंट। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। बड़ा क्वेश्चन था वो, क्योंकि उसमें तीन क्वेश्चन थे, तीन सब क्वेश्चन थे। ये इतना क्वेश्चन है, हाँ ये इतना ही क्वेश्चन है, छोटा क्वेश्चन है। Point M is the mid point of segment A B. वो क्या बोल रहा है कि एक सेगमेंट है, एक सेगमेंट है, लाइन के बाहर आ गया, एक सेगमेंट है हमारा, ओके, सेगमेंट का नाम क्या है, ए ए और बी, बराबर बराबर। और क्या बोल रहे हो तुम, if A B is eight, ये ए बी पूरा कितना है, ए बी पूरा कितना है, इसकी वैल्यूज कितनी है पूरा यहाँ पर, यहाँ से लेकर यहाँ तक पूरा कितना है, वो एट सेंटीमीटर का है। सेंटीमीटर नहीं दिया है, ओके सेंटीमीटर नहीं दिया तो हम लोग एट यूनिट लेंगे, ओके एट यूनिट लेंगे हम लोग।
एट यूनिट का है, ओके। अब then find length of A M, और एम क्या बोल रहा है, वो एम क्या बोल रहा है, M is the mid point of A B. Mid point क्या होता है गाइस, जैसे कि यहाँ पर एक बॉडी है, मतलब यहाँ पर कोई पर्सन खड़ा है, यहाँ पर कोई पर्सन खड़ा है, तो दोनों का मिड पॉइंट मतलब दोनों, ये भी आ रहा है, ये भी आ रहा है, ये भी आ रहा है, दोनों सेम स्पीड से आ रहे हैं, और दोनों जहां पर जाके मिलेंगे वो पॉइंट मिड पॉइंट होगा, जिसकी डिस्टेंस यहाँ से यहाँ की भी डिस्टेंस सेम होगी, यहाँ से यहाँ की भी डिस्टेंस सेम होगी, इसी को हम लोग मिड पॉइंट बोलते हैं। मतलब ए और बी जब आपस में आएंगे सेम स्पीड से, तो जहां पर वो लोग आके मिलेंगे वो mid point, mid mid place होगा, मिड पॉइंट, ओके। और उसका नाम दिया है। क्या होता है कि जैसे मेरा, जैसे आपका फ्रेंड है, आप या आपका फ्रेंड, आप स्कूल जाते हो, बराबर, स्कूल का कहीं तो रहेगा, ओके। तो आप और आपका फ्रेंड एक पर्टिकुलर पॉइंट पे आके मिलते हो, ओके, जहां से आप उसके घर की दूरी और आपके घर की दूरी सेम होगी, तो दोनों आगे वहां पर मिलते हो, फिर साथ में स्कूल जाते हैं, बराबर। तो उसके घर के और आपके घर के जो बीच का वो जो जहां पर आप मीटिंग पॉइंट मीट करते हो, जो जहां पर डिस्टेंस सेम है, वो मिड पॉइंट हो जाता है। क्या हो जाता है, मिड पॉइंट हो जाता है। तो ये मिड पॉइंट हो गया, और उसी का आपको ये जो डिस्टेंस है, यहाँ से यहाँ तक का डिस्टेंस जो है, यहाँ से यहाँ तक का जो डिस्टेंस है, ओके, ये आपको डिस्टेंस निकालना है, ओके, ये डिस्टेंस आपको निकालना है। तो चलिए हम लोग क्या करेंगे, सबसे पहले मैं आपको बता दूं गाइस कि सर आप सर कोई तो फॉर्मूला बोला गया ना, बिना फॉर्मूला के सॉल्व कैसे होगा, मैं आपको फॉर्मूला बताता हूँ ना। देखिए हमें निकालना क्या है वो याद रखिए, हमें निकालना क्या है वो या, याद करिए पहले, हमको निकालना है length of A M, length of A M, या तो इसका दूसरा नाम भी है, इसका दूसरा नाम क्या हो सकता है, इसका दूसरा नाम हो सकता है distance between A M, distance between A M, ये अपने को निकालना है, ये हम लोग को फाइंड आउट करना है, okay, length of A M या डिस्टेंस ऑफ ए एम। और क्या होता है देखो गाइस, बड़ा चॉकलेट है, ओके, आपके घर में कोई बड़ा चॉकलेट आया या बड़ा केक आया, बराबर, और दो भाई है, ओके, एक भाई एक बहन है, बराबर, तो दोनों को इक्वल पार्ट में बांटना है, इक्वल पार्ट में बांटना है, बराबर। तो हम लोग क्या करते हैं, वन बाई टू करते हैं। कि हम लोग होटल वगैरह में भी जाते तो क्या करते हैं भाई कि भाई ये प्लेट है, दो जन खाने वाले, वन बाई टू कर दो। वन बाई टू मीन्स what कि जो भी प्लेट का कंटेंट है उसको आधा एक में डालो और आधा एक में डालो, वन बाई टू। जब बड़ा चॉकलेट रहेगा, बड़ा केक रहेगा, तो उसमें हम लोग बीचों बीच काटते हैं, तो हाफ पार्ट इसको और हाफ पार्ट इसको, समझ ना। तो वही यहाँ पर हम लोग को वन बाई टू करना है, वन बाई टू मतलब हाफ करना है। मीन्स व्हाट क्या सर, मीन्स व्हाट, मीन्स ये कि length of A M is what, half of बड़ा वाला केक, हाफ ऑफ बड़ा वाला केक, बड़ा वाला केक का नाम क्या है, ए बी। समझ में आया आपको, समझ में आया कि जब ये बोल रहा है कि एम जो है वो मिड पॉइंट है, मिड पॉइंट मतलब दोनों के बीच का पॉइंट है, मिड पॉइंट है मतलब हाफ होगा। क्या होगा, हाफ। किसका हाफ होगा, बड़े वाले लेंथ का, बड़ा लेंथ कौन है, ए बी। तो इस तरह से हमारा फॉर्मूला बन गया। सर रीजन क्या लिखेंगे सर, टीचर रीजन पूछती है, रीजन यहाँ पर आप ये लिखोगे कि एम इज मिड पॉइंट, जो क्वेश्चन में दिया है वही आप लिखोगे, क्वेश्चन ही आपको पूरा आंसर देगा। ज्योमेट्री में हमेशा डरना मत, ज्योमेट्री में क्या होता है क्वेश्चन ही आपको आंसर तक लेके जाता है, ओके।
तो ये याद रखो, ये आपका रीजन होगा कि M is a mid point of A B, इसीलिए M का जो डिस्टेंस होगा A से या B के से, बराबर, वो पूरे ए बी का हाफ होगा। तो ए बी कितना है, ए बी कितना है, ए बी कितना है, एट है, बराबर। ये मल्टीप्लाई है गाइस, यहाँ पर कुछ भी नहीं है तो मल्टीप्लाई है। तो यहाँ पर मल्टीप्लाई तो हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पर ये एक्चुअली कैसा हो जाएगा, मल्टीप्लाई में क्या होता है मैं आपको बताता हूँ कि सामने सामने मल्टीप्लाई होता है। फॉर एग्जाम्पल ये मैं ये रफ में करके दिखाता हूँ, ये रफ है मेरा one by two into eight है, बराबर, ये है। अब इसके नीचे कुछ भी नहीं है तो वन है। और मल्टीप्लाई में क्या होता है, आजू बाजू जो होता है वो मल्टीप्लाई होता है, मतलब आमने सामने, मतलब क्या हो जाएगा, एट का मल्टीप्लाई वन के साथ होगा एट, और टू का मल्टीप्लाई नीचे वन के साथ होगा टू। फिर ये कट होता रहेगा तो उसको कट कर देंगे। कैसे कट करेंगे, टू वन जा टू, टू फोर जा एट, ऐसे। तो फाइनल वैल्यू क्या मिलेगा, फोर मिलेगा। फाइनल वैल्यू क्या मिलेगा, फोर मिलेगा। ओके, तो ये मेरा रफ में मैंने सॉल्व किया आपको एक्सप्लेन करने के लिए। ओके, अदरवाइज मैं डायरेक्टली ऐसा करता, टू वन जा टू, फोर जा एट, सॉल्व हो गया। तो इसका वैल्यू आया फोर यूनिट। ओके, किसका डिस्टेंस निकालना था हम लोग को, लेंथ ऑफ ए एम। तो यहाँ पर लिख देंगे लेंथ ऑफ ए एम, ये आपका आंसर आ गया। समझ में आया हम लोग ने कैसे निकाला? आपको मैंने डायरेक्ट कट कर सकते हैं वो भी मैंने आपको बताया, और रफ में इस तरह से कैसे सॉल्व कर सकते हैं वो भी मैंने आपको बताया, आपको मैंने दोनों मेथड बताया। ओके, चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट सम की तरफ, नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन, अब पहला क्वेश्चन जो था उसके जैसा ही है। क्या प्रॉब्लम है, क्या पॉइंट है? पॉइंट ये है, पॉइंट ये है कि सर एक लाइन है, ओके, लाइन का नाम इस बार चेंज हो गया है कि फॉर एग्जांपल यहाँ पर है और ये यहाँ पर है। ओके, लाइन का नाम इस बार चेंज हो गया है। लाइन का नाम क्या होगा, P is the mid point of C D, मतलब बीच में कहीं तो लास्ट वाले जैसा केस ही है, तो इसमें हम लोग आपको फटाफट समझेगा सी सी और डी, समझ में आ रहा है? लास्ट जो क्वेश्चन ऐसा ही है कि मतलब एक सी पॉइंट है, एक डी पॉइंट है, दोनों का बीच में एक मीटिंग पॉइंट होगा जहां पर मिड पॉइंट होगा, वो मिड पॉइंट का है पी। इस बार क्या बोला है, सीपी का वैल्यू आपको दिया हुआ है, सीपी का वैल्यू जो है आपको दिया हुआ है, सीपी का वैल्यू कितना दिया हुआ है 2.5, और आपको क्या करना है, आपको पूरा वैल्यू निकालना है। तो सर क्वेश्चन क्या अलग है? क्वेश्चन नहीं, बिल्कुल नहीं, पिछले क्वेश्चन जैसे है। तो क्या फॉर्मूला अलग होगा अगर केस अलग है तो? क्योंकि क्वेश्चन सेम है बट केस अलग है, बराबर। क्योंकि पहले क्या था, आपको लेंथ निकालना था यहाँ से यहाँ तक का, और आपको बड़ा वाला दिया हुआ था, इसमें उल्टा दिया है, इसमें यहाँ से यहाँ तक का लेंथ दिया, आपको बड़ा वाला निकालना है। तो नहीं, नो चेंजेस, फॉर्मूला वगैरह भी सेम होगा। फॉर्मूला हम लोगों ने लास्ट टाइम क्या निकाला था, हम लोग को बेसिकली निकालना क्या वो मैं यहाँ पर लिख लेता हूँ, लेंथ ऑफ सी डी निकालना है आपको, लेंथ ऑफ सी डी आपको निकालना है। अरे बाबा थाम ना, आज इतना वाइब्रेट क्यों हो रहा है? ओके, तो अपना फॉर्मूला याद रखो, अपना फॉर्मूला हमने क्या किया था, वन बाई टू, कोई भी हम लोग बड़ा प्लेट लेते हैं उसका वन बाई टू करते हैं, फिर आधा इक्वल इक्वल पार्ट में बढ़ता है। तो समझ लो ये जो इक्वल वाला पार्ट है वो सीपी है। ओके, लेंथ ऑफ सीपी is equal to one by two, जैसा लास्ट टाइम किया था वैसा ही। ये फॉर्मूला सर अपने मन से आप कैसे बना रहे हो सर, ये हमें भी बताओ। ओके, मैं थोड़ा सा ये प्रॉपरली लिख देता हूँ, लेंथ ऑफ डी। ओके, तो बेसिकली गाइस ये फॉर्मूला कैसे होता है याद रखो, हम लोग वन बाई टू कर देना, वही वाला सेम कॉन्सेप्ट है। बड़े केक, ये बड़ा वाला केक क्या है वो है तो वो सी डी, तो सी डी लिखा, फिर इसको वन बाई टू कर दिया तो मल्टीप्लाई बाय वन बाई टू क्या मिलेगा हम लोग को, आधा पार्ट मिलेगा, आधा पार्ट, तो इक्वल टू आधा पार्ट, इक्वल टू व्हाट, आधा पार्ट। तो एक बार वापस आप देख लो। ओके, ये बड़ा वाला पार्ट है, बड़ा वाले पार्ट का वन बाई टू कर दिया तो क्या मिला हम लोग को, सीपी, आधा वाला पार्ट। ये फॉर्मूला है, ये फॉर्मूला आपको हमेशा याद रखने का है। वन बाई टू का क्या है, बड़ा part into one by two is equal to आधा पार्ट, ये याद रखो, मिड पॉइंट के लिए फॉर्मूला है। ओके, और यहाँ पर रीजन क्या देंगे हम लोग, रीजन क्या देंगे, सेम रीजन क्या कि P is mid point, P is mid point, mid point, C is mid point of, P is mid point of C D या डी सी, सी डी लिखो या डी सी लिखो, एक ही बात होती है, no changes, okay, no issue, सब एक ही बात होता है। अभी प्रॉपरली आपको दिख रहा होगा, दिख रहा है, ओके वेरी गुड। अब आपको क्या करना है, जो वैल्यू पता है वो रख दो, बाकी जिसको फाइंड आउट करना है वो अपने आप आ जाएगा। सीपी आपको पता है क्या, सीपी आपको नहीं पता है तो वो एज इट इज रख दो, और one by two into C D, C D पता है आपको, सी डी, सी डी पता है क्या, यहाँ पर गलती हो गई, सीपी हम लोग को पता है, सीपी हम लोग को पता है। ओके, ये बोर्ड भाई तू वाइब्रेट मत हो यार, ऐसे ऐसे वाइब्रेट मत हुआ कर। ओके, तो सीपी हम लोग को पता है, सॉरी गाइस, सीपी पता है तो सीपी हम लोग रख देंगे टू पॉइंट फाइव, टू पॉइंट फाइव, और सीडी हम लोग को नहीं पता है तो वो हम लोग एज इट इज रखेंगे। अब यहाँ पर देखो गाइस, ये जो टू है अपॉन में है, यहाँ पर यहाँ जो टू अपॉन में है ये ऊपर जाएगा तो मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो टू पॉइंट फाइव, टू इधर नीचे था तो ये ऊपर आ गया, okay multiply, okay is equal to length of C D, multiply multiply थोड़ा प्रॉपर लिखूंगा मैं वापस। तो 2.5 point five into two करेंगे तो क्या आएगा, 2.5 पॉइंट फाइव इंटू टू करेंगे तो क्या आएगा, फाइव आ जाएगा। कैसे आएगा, फाइव, क्या आ जाएगा, फाइव, लेंथ ऑफ सी डी। कैसे देखो मैं मल्टीप्लाई करके भी आपको दिखा देता हूँ, two point five into two, two five ten zero, zero one carry one carry, बराबर। फिर पॉइंट है तो पॉइंट, उसके बाद टू टू जा फोर वन फाइव, तो फाइव पॉइंट जीरो मतलब फाइव ओनली। ओके, तो आपको मैंने मल्टीप्लाई करके दिखाया भी, और नॉर्मल भी अपना ये होता है कि अगर फाइव फाइव रुपीज़ है, बराबर, या फाइव रुपीज़ है, उसको हाफ करोगे, हाफ करोगे मैं दो दो इक्वल पार्ट में बांटना है तो टू पॉइंट फाइव होगा। पहले अभी तो पचास पैसे नहीं चलते, पहले पचास पैसे चलते थे तो ढाई रुपया ढाई रुपया होता था। ओके, तो ये आपका वैल्यू है, मैं इसको प्रॉपरली लिख देता हूँ। Length of C D is five unit, centimetre नहीं दिया इसलिए फाइव यूनिट। तो ये आपका सॉल्व हो गया, ये आपका सॉल्व हो गया। यही आपका क्वेश्चन था ना, पता करना था सी डी कितना है, तो C D is how much, five unit, कितना है वो फाइव यूनिट। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। Okay, if A B is equal to five centimetre, B P is equal to six three two centimetre, A P is equal to three point four centimetre, तो कंपेयर द सेगमेंट। कंपेयर कभी भी वर्ड आया तो याद रखो क्या करना है, आपको पता करना है उसमें से बड़ा कौन है छोटा कौन है, और उसको एक असेंडिंग ऑर्डर में या तो डिसेंडिंग ऑर्डर में आपको रखना है उसको। तो क्या करेंगे मालूम है आपको, एकदम सिंपल स्टेप आता हूँ, एकदम सिंपल स्टेप लिखो सिंस। क्या लिखो, सिंस। पहले आप रीजन दो। सिंस जब भी लिखते हो ना आप, सिंस का मतलब होता है आप रीजन दे रहे हो। सिंस का मतलब क्या होता है, आप रीजन दे रहे हो। सिंस दो स्टेप का समय गाइस, दो स्टेप का, दो स्टेप में खत्म हो जाएगा, आपको फुल मार्क्स भी मिलेगा। सिंस लिखो, सिंस का मतलब होता है कि आप रीजन दे रहे हो, और उसके बाद का स्टेटमेंट का मतलब होता है वो रीजन के वजह से वो स्टेटमेंट है। ओके, तो सिंस जो बड़ा है वो पहले पकड़ो, बड़ा कौन है, फाइव, तो फाइव। फिर ये क्या होता है, ये ये साइन आपको याद है, okay, what greater than, greater than, greater than. अभी फाइव से छोटा कौन है वो देखो, टू छोटा है क्या, हाँ टू छोटा है, बट थ्री पॉइंट फोर थोड़ा सा टू से बड़ा है, बराबर। मतलब फाइव से छोटा थ्री पॉइंट फोर है और थ्री पॉइंट फोर से छोटा टू है। ये आपको देख के नॉर्मली लॉजिक मालूम पड़ रहा है। Three point four less than two, ये आपको बताने की जरूरत पड़ेगी क्या, नहीं, आपको देख के मालूम पड़ रहा है कि फाइव सर सबसे बड़ा है। फिर हम लोग ग्रेट लेस देन का साइन, ग्रेटर देन का साइन देंगे, greater than three point four, greater than two, और ये सब सेंटीमीटर्स में है, ये सब सेंटीमीटर में है। आपको इस बार जो है दिया हुआ है, ये तो हर बार जो है दिया नहीं रहता तो हम लोग यूनिट लेते थे, सब सेंटीमीटर, बराबर। अब क्या करो, अब क्या करो कि वो फाइव किसकी वैल्यू है, किसका नाम है, वो आपको लिखना है। तो फाइव किसका वैल्यू है, ए बी का, तो यहाँ पर उसके नीचे लिखो A B, sign as it is रहने दो। फिर थ्री पॉइंट फोर किसका वैल्यू है, एपी का, एपी, ओके, और टू किसका वैल्यू है, बीपी का, तो बीपी हो गया, हो गया, सम सॉल्व हो गया, सम सॉल्व हो गया। ये आपका आंसर है, यही आपका आंसर है। कंपेयर द सेगमेंट्स बोला था, तो इसको हम लोग एक प्रॉपर फॉर्मेट में लिख लेंगे कि segment A B is greater than segment segment A P और greater than segment BP. तो इस तरह से आपको सॉल्व करना था, सम हो गया, बड़ा मजा आया। ओके, तो हम लोगों ने फोर्थ क्वेश्चन तक हम लोगों ने कर दिया है। ओके, फोर्थ क्वेश्चन तक कर दिया है। चलिए गाइस आज के लिए इतना ही। ओके, फिर नेक्स्ट क्वेश्चन जो है फिफ्थ क्वेश्चन हम लोग पार्ट टू में देखेंगे। नेक्स्ट वीडियो आप देखना ना भूलो, उसमें आगे का सम्स होगा। और इसके पहले भी हम लोगों ने अलजेब्रा का फर्स्ट चैप्टर कंप्लीट कर दिया है। ओके, वो भी आप देख सकते हो। उसके पहले का एक्सरसाइज भी आपको प्लेलिस्ट में अवेलेबल है, वो आप देख सकते हो। आपको मैं बता दूं गाइस कि Dinesh sir smart channel subscribe नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लो। मैं हूं आपका अमित सर, जो आपके लिए एट और नाइन के मैथ्स पढ़ाते हैं, टेंथ का मैथ्स दिनेश सर लेते हैं और टेंथ का पूरा मैथ्स फुल सिलेबस पढ़ा के हो चुका है, आपको पूरा प्लेलिस्ट मिल जाएगा। ओके, एट नाइन का चालू है, वो भी आपको प्लेलिस्ट में आप जाके देख सकते हो, सीक्वेंस मैनर में प्रैक्टिस सेट वाइज पूरा दिया हुआ है। चलिए गाइस मिलते हैं अगले वीडियो में। All the best guys, all the best. अच्छे से प्रैक्टिस करो, मैथ्स का टॉपर बनना है आपको। ओके, चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में। Bye bye guys.